मेरा मकसद इस बात से है कि एक मानवीय भूल, पुरखों के भूल के कारण हमारा भारत और हिंदू व्यवस्था में हजारों जातियां आ गई। छह हजार सात सौ तैंतालीस जातियां हैं तो छह हजार सात सौ तैंतालीस दीवारें हैं। जब ओरिएंटेशन रिफ्रेशर कोर्स में पढ़ने आए थे तो सभी पीएचडी प्रोफेसर दिलीप प्राप्त थे। का अगर गौरवशाली विरासत और अतीत रहा है तो यह कहते हुए भी हमें गौरव है कि बिहार में पैदा होने वाले महान वैज्ञानिक आर्यभट्ट साहब इसी बिहार और मगध के धरती पर पैदा हुए और अपने कार्यशाला को इसी तरेगाना में स्थापित किए। यह कहते हुए भी गौरव है कि अगर दुनिया को आर्यभट्ट न मिला होता तो दुनिया को गणित का ज्ञान न होता, क्योंकि शून्य का खोज करके दुनिया को गणित का बोध कराने वाले की धरती है यही बिहार, यही भारत और यही आर्यभट्ट। एक मायने में नहीं, कई मायने में दुनिया को अहिंसा का संदेश देने का केंद्र भी भारत भूमि का यह गौरवमयी बिहार है। महात्मा बुद्ध को यही ज्ञान प्राप्त हुआ और यही मोक्ष प्राप्त हुआ और महात्मा बुद्ध के माध्यम से मानवीय संवेदना का एक बड़ा सिद्धांत दुनिया में प्रचारित हुआ, जिसे हम अहिंसा कहते हैं। अहिंसा का केंद्र भी यही बिहार की धरती है। भारत के गौरव को चार चांद लगाने में इस बिहार के धरती को और कई गौरव प्राप्त हैं। भारत ही नहीं वरन दुनिया में अगर ज्ञान की भूमि कही गई है, इसी बिहार और मगध को कहा गया है। दुनिया के देशों में जब विश्वविद्यालयों का अभाव था तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय प्राचीनतम काल में हमारे गौरव को बढ़ाता था। चीनी विद्वान ह्वेनसांग फाह्यान सहित दुनिया के हजारों विद्वान यहाँ सीखने पढ़ने आते थे। इसलिए इस बिहार को ज्ञान की भूमि भी कही गई है, जो भारतवर्ष का गौरव है। दुनिया को प्रशासन का गुण सिखाने वाला मौर्य के शासन पद्धति से ही दुनिया को प्रशासन का ज्ञान हुआ और प्रशासन का गुण सीखने का अवसर मिला।
और जाति व्यवस्था से कुपित थे तो उन्होंने देखा कि कौन सा समाज है भाई, इसका न छुओ, उसका न खाओ, उसका न पियो, उसको न कुर्सी पर बैठने दो, उसको न आसन दो। तो वो खुद व्यथित हुए और भगवान राम जी सबरी के जूठ बैर खाए। इसमें से कितने लोग जानते हैं कि भगवान राम जी सबरी के जूठ बैर खाए? हाथ उठाइए जरा। सभागार के लगभग नब्बे प्रतिशत लोगों का हाथ उठा है। भगवान राम जी सबरी के जूठ बैर खा सकते हैं। भगवान कृष्ण जी सुप्पन भगत या सुप्पन भगत के यहां खाना खा सकते हैं, मगर भगवान राम हो कि कृष्ण हो, अकेला पड़ गए। हम लोग उनका अनुसरण, उनके कार्यों का अनुसरण न किए, उनको धूपबत्ती दिखाने का पर्याय बन गए। मेरा विनम्र आग्रह होगा कि अगर भगवान जी के आशीर्वाद को आपको प्राप्त करना है तो उनका अनुसरण करना होगा। सिर्फ धूप धूपबत्ती दिखाने से काम नहीं चलेगा, अगरबत्ती दिखाने से काम नहीं चलेगा। अगर भगवान भगवान राम जी का, भगवान कृष्ण जी का अनुसरण कर लिए होते तो भारत को विश्व गुरु के स्थान से हटने का किसी को हैसियत नहीं होती। मैं पुनः इस बात को जोर से कहता हूं, नफरतों का माहौल खड़ा करके हम देश को ताकतवर नहीं बना सकते। देश अगर ताकतवर बनना है तो मोहब्बत से ही बननी है। भगवान राम जी का किया हुआ ना किए, भगवान राम जी सबरी के जूठ बैर खा सकते हैं, मगर आज भी सबरी का बेटा मंदिर में प्रवेश नहीं कर सकता। आज से छह साल पहले करीब इसी बिहार के धरती पर मधुबनी के एक दुर्गा मंदिर में इस राज्य के मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी साहब गए थे। दुर्गा मंदिर में पूजा अर्चना करने गए तो पाखंडियों ने, यथास्थितिवादियों ने पूजा करने के बाद जब निकल गए तो उस मंदिर को गंगा जल से धो दिया। क्या यह यह भाव लेकर के हम देश को ताकतवर बनाएंगे? सबरी का जूठ बैर राम खा सकते हैं, मगर सबरी का बेटा आज भी मंदिर में प्रवेश नहीं कर सकता है। दुख से कहता हूं, यूट्यूब चैनल पर जाकर के देखिएगा, इस देश के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद सपत्नीक अपने जगन्नाथपुरी मंदिर में पूजा करने गए और पाखंडियों ने उनको गर्भगृह में घुसने का इजाजत नहीं दिया। राष्ट्रपति को अगर इजाजत ना दी जाती है तो हम आप किस खेत के मूली हैं। इसलिए आप सभी सभागार में उपस्थित लोगों से कहना चाहता हूं, ईश्वर खुदा परमात्मा मालिक ने जात नहीं बनाया। अगर जात सच होता तो एक सौ चौरानवे पंचानवे देश में सिर्फ जहां हिंदू बहुसंख्यक है वहां जातियों का इतना ज्यादा नफरत और इतना इतनी ज्यादा दीवारें नहीं होती। ये तो सात छह हजार सात सौ तैतालीस जातियां हमारे भारत सरकार के गजट में है, मगर आज से कोई डेढ़ दो साल पहले इस राज्य के संवेदनशील उप मुख्यमंत्री जी बेरोजगारों के लिए चिंतित हर समय, दुखियों के लिए दुखी, तेजस्वी प्रसाद यादव जी से साक्षात्कार कर रही थी अंजना ओम कश्यप आज तक पर, और के अपने घर में जाएंगे तो मेरा विनम्र आग्रह आप सभी से है कि प्रभु परमात्मा खुदा मालिक जिसने भी आपको जो ज्ञान दिया, जो सामर्थ्य दिया, दुखी पीड़ित को अपनी क्षमता अनुसार मदद करने का प्रयास ही शिक्षा का असली मकसद पूरा करता है। इस ऐतिहासिक अवसर पर मुझे यह कहते हुए गौरव है कि मानवीय भूल के कारण, हमारे पुरखों के किसी गलती के कारण ये भारत देश कई जातियों में, हजारों जातियों में विभक्त है। मूल गलती जिन महापुरुष से हुई उस गलती को ढोने की जरूरत नहीं है। सुमित भाई बोल करके गए यहां से। छह हजार सात सौ तैतालीस जातियों का भारत के गजट में यह भारत है। और दुख से कहना चाहता हूं कि पढ़े लिखे लोग भी जाति ढूंढते हैं, तो फिर पढ़े लिखे लोगों में अनपढ़ में क्या फर्क है। मैं कॉलेज में शिक्षक हूं, मंत्री अभी हूं, मगर मधेपुरा की जनता अगर हमसे यह पद ले लेगी तो हमें फिर कॉलेज में जाना पड़ेगा। और जीव विज्ञान पढ़ाता हूं। मेरा मकसद इस बात से है कि एक मानवीय भूल, पुरखों के भूल के कारण हमारा भारत और हिंदू व्यवस्था में हजारों जातियां आ गई। छह हजार सात सौ तैतालीस जातियां हैं तो छह हजार सात सौ तैतालीस दीवारें हैं। जब ओरिएंटेशन रिफ्रेशर कोर्स में पढ़ने आए थे तो सभी पीएचडी प्रोफेसर दिलीप प्राप्त थे, मगर शुरू दिन से मैं चंद्रशेखर नाम लिखता हूं। मेरे माता पिता ने मेरा नाम चंद्रशेखर रखा, कोई टाइटल नहीं है। तो कई लोग परेशान रहते थे, साथी मेरा टाइटल ढूंढने का पता करते रहते, चंद्रशेखर के आगे क्या होता है। असल गलती यही होती है, जब आप नाम के आगे कुछ ढूंढते हैं तो आपके अंदर एक नफरत का बोध आता है, मोहब्बत का बोध नहीं आता।
प्रभु परमात्मा ईश्वर खुदा इस धरती पर आदमी बना के भेजे हैं और अदृश्य जंतु, आप साइंस के भी छात्र रहे होंगे यहाँ बैठे हुए, अगर साइंस के बायोलॉजी के छात्र और प्राध्यापक होंगे तो जानते होंगे री रिकैपिचुलेशन थ्योरी।